रस्सी मत खींचो, टूट जाएगी। The rope will pull apart. The rope will pull apart. तो गाइस यहाँ पे मैंने phrasal verb pull apart use की है, जिसका मतलब होता है दो पीसेस में टूट जाना। तो अगर आपको किसी को ऐसे बोलना हो कि लाइक ये दो पीसेस में टूट जाएगा, ऐसे मत खींचो, तो आप इस तरीके से पुल अपार्ट का यूज़ कर सकते हो, जैसे मैंने यूज़ किया the rope will pull apart. अब पुल अपार्ट के और भी यूजेस हैं, आइए देख लेते हैं। It is also used to separate two people when they are fighting. जब दो लोग लड़ रहे हो उनको अलग करने के लिए भी आप यूज़ कर सकते हो पुल अपार्ट। जैसे कि they were fighting so I just pulled them apart. They were fighting so I just pulled them apart. वो लड़ रहे थे इसलिए मैंने उन्हें क्या कर दिया, अलग कर दिया, ठीक है, दूर दूर कर दिया। अब पुल अपार्ट कुछ इसलिए भी यूज़ होता है टू अपसेट समवन, किसी को थोड़ा सा अपसेट कर देना, इमोशनल कर देना। जैसे कि आप कह सकते हो don't let this matter pull you apart. Don't let this matter pull you apart. इसका मतलब क्या है, इस वजह से अपने आप को उदास मत करो, ठीक है। तो इसका मतलब ग्रीफ ये भी होता है। आई होप आपको ये तीन यूजेस समझ आ गए होंगे। दो पीसेस में टूटना, दो पीसेस में अलग होना, जब दो लोग लड़ रहे हों उनको अलग करने के लिए यूज़ करना, और किसी को अपसेट करना, उस सेंस में भी आप इसे यूज़ कर सकते हैं। So I hope you understood this pull apart. Now it's your turn to frame sentences using pull apart and you have to write in the comment section. Thank you so much for watching.